एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। उम्मीद करते हैं आप तैयारी खूब मन से कर रहे होंगे। आज हम जिस विषय पर बात करेंगे वो है जो हमारे संस्कृत के कवि रह चुके हैं उनकी सर्वश्रेष्ठ रचनाएं। प्रश्न आते हैं कि ये रचना किन कवि के द्वारा लिखी गई है या फिर इन कवि ने कौन सी रचना करी है। हम आपको trick भी बताएंगे इसकी, लेकिन वो हम बाद में बताएंगे। पहले हम देख लेते हैं कि हमारे जो कवि हैं उन्होंने कौन सी रचना करी है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको दिखाई दे रहा होगा अश्वघोष, महाकवि अश्वघोष। अश्वघोष ने कौन कौन सी रचनाएं करी हैं? व्रज सूची, महायान श्रद्धोत्पाद, सूत्रालंकार, कल्पना, मणितिका, शारिपुत्र प्रकरण और बुद्ध चरित। अब किसने, अगर यदि प्रश्न आ जाए शारिपुत्र प्रकरण किन कवि के द्वारा रचित है, तो आप क्या लिखेंगे? अश्वघोष कवि के द्वारा क्या है वो रचित है। अब हम बात करते हैं महाकवि कुलगुरु कालिदास की, जो सर्वश्रेष्ठ है। संस्कृत में ऐसा कोई भी नहीं है जिसने कभी संस्कृत पढ़ी हो और उसने महाकवि कालिदास का नाम ना सुना हो। यदि हम बात करें उन्होंने कितनी रचनाएं करी, तो उन्होंने सिर्फ सात रचनाएं करी हैं। कितनी रचनाएं हैं उनकी? सात रचनाएं। दो उनके महाकाव्य हैं, दो खंड काव्य। खंड काव्य को क्या कहा जाता है? गीति काव्य कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, प्रश्न आ सकता है कि खंड काव्य को किस नाम से जाना जाता है? गीति काव्य के नाम से। और उन्होंने तीन रूपक लिखे हैं। क्या लिखे हैं उन्होंने? तीन रूपक। कितने महाकाव्य हैं उनके? हम्म, दो महाकाव्य हैं उनके। और खंड काव्य महाकवि कालिदास ने कितने लिखे हैं? दो लिखे हैं। रूपक तीन लिखे हैं। अब बात करते हैं कि दो महाकाव्य कौन से हैं। दो महाकाव्य हैं उनके, कुमार संभवम, रघुवंशम। ठीक है, खंड काव्य अर्थात गीति काव्य कौन से है? एक है हमारा ऋतु संहार और एक है मेघदूत। यदि बात की जाए मेघदूत की, तो मेघदूत किस में लिखा गया है? मेघदूत मंदाक्रांता छंद में लिखा गया है। ध्यान रखिएगा इसको भी, ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब बात करते हैं उनके तीन रूपक की, तो तीन रूपक जो है वो कौन कौन से हैं? अभिज्ञान शाकुंतलम आप सभी ने सुना होगा। एक है अभिज्ञान शाकुंतलम, मालविका अग्निमित्रम और विक्रमोर्वशीयम। विक्रम और उर्वशी की कहानी है इसमें, इसमें मालविका और अग्निमित्र की कहानी है। और अभिज्ञान शाकुंतलम में क्या है? शकुंतला और दुष्यंत की कहानी है। ध्यान रखिएगा, ये कुल सात कृतियां हैं जो महाकवि कालिदास के द्वारा रचित हैं। अब हम बात करते हैं महाकवि भारवि की, जिनका क्या फेमस है? महाकवि भारवि का क्या है? अर्थ गौरव प्रसिद्ध है। कहते हैं ना भारवे अर्थ गौरवम। हम्म, उन्होंने मात्र एक रचना करी है, एक ही ग्रंथ लिखा है और वो क्या है? किराता अर्जुनियम। ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको। इनकी माता का क्या नाम है? इनकी माता का नाम है सुशीला, पिता का नाम श्रीधर है। यदि प्रश्न पूछा जाए भारवि के पिता का क्या नाम था, तो आप क्या लिखेंगे? श्रीधर। और विवाह किससे किया इन्होंने? रसिका से। कुछ कुछ रसिकवती भी कहते हैं इसे, ठीक है। फिर हम बात करते हैं महाकवि माघ की। महाकवि माघ की भी एक ही रचना है, सिर्फ एक ही कृति लिखी है उन्होंने, वो है शिशुपाल वध। शिशुपाल वध महाकाव्य उन्होंने रचित किया है जो कि 20 सर्गों में है। और इनके पितामह कौन है? सुप्रभ देव थे। बात करते हैं महाकवि श्री हर्ष की। श्री हर्ष ने कौन सा महाकाव्य रचित किया है? श्री हर्ष ने नैषधीय चरितम महाकाव्य की रचना करी है। ध्यान रखिएगा, उनके पिता का क्या नाम था? श्री हरि था और माता का नाम मामल देवी था। बात करते हैं बिल्हण महाकवि की, तो उन्होंने विक्रमांक देव चरित्र नामक क्या है, एक ऐतिहासिक महाकाव्य की रचना करी है। कितने उसमें सर्ग है? 18 सर्ग है। और ये कौन से कवि है? प्रश्न आ जाता है कि बिल्हण कौन से कवि है, तो इन्हें कश्मीरी कवि कहा जाता है। हम्म? फिर हम बात करते हैं महाकवि भास की। महाकवि भास ने बहुत सारी रचनाएं करी हैं। कौन कौन सी है? उरुभंग, दूत वाक्यम, पंचरात्रम, दूत घटोत्कच, कर्णभार, मध्यम व्यायोग, बाल चरित्र, प्रतिमा नाटकम, ये दोनों एक साथ है। प्रतिमा नाटकम, अभिषेक नाटकम, प्रतिज्ञा योगंधरायण, स्वप्न वासव दत्तम। अब हम बात करते हैं कि हम इन्हें याद कैसे रखें। इन्हें याद करना इतना भी आसान नहीं है, परंतु इतना भी मुश्किल नहीं है। यदि आप इन्हें याद करना चाहते हैं तो हम बहुत छोटी सी trick बताते हैं आपको किस तरह याद करना होगा। अब देखिए यहाँ पे ये क्या है, महाकवि अश्वघोष। आप इनकी रचनाओं को कैसे याद करोगे? अब देखिए आप अश्व से, अश्वघोष से अश्व को मान लीजिए। अश्व है जिन पर व्रज से प्रहार किया गया है, तो क्या हो गया? व्रज सूची। और क्या है, वो एक यान में बंधे हुए हैं, ठीक है, किससे बंधे हैं? एक सूत्र से बंधे हुए हैं और उन्होंने अलंकार पहने हुए हैं। मतलब एक अश्व है जिस पर व्रज से प्रहार किया गया है और एक वो यान में बंधा हुआ है जिस पर क्या अलंकार है, मतलब उस अश्व ने बहुत सारे अलंकार पहने हुए हैं और एक सूत्र से वो एक यान में बंधा हुआ है। उसने मतलब इस अश्व ने क्या करी है, कल्पना कर रखी है कि उसे एक मणि मिलेगी। मणितिका अर्थात मणि मिलेगी किससे? एक शारी पुत्र से मिलेगी। एक शारी का पुत्र उन्हें क्या देगा? मणि देगा। ऐसी उन्होंने कल्पना करी है। उससे वो क्या बन जाएंगे? बुद्धिमान बन जाएंगे। अब क्या याद हुआ आपको? यदि आ जाए, क्या आ जाए, महायान श्रद्धोत्पाद, तो आप कहेंगे महायान कहीं सुना है, यान, यान में बंधा हुआ था, बंधा हुआ कौन था? घोड़ा था। घोड़ा मतलब अश्व, और अश्व से क्या पता चल गया आपको? अश्वघोष, अर्थात ये महाकवि अश्वघोष की क्या है, रचना है। एक बार फिर से पढ़ते हैं, कैसे समझेंगे आप इसे, कैसे याद रखेंगे कि एक अश्व है जो एक व्रज से प्रहार किया गया है जिस पर, और एक वो सूत्र से यान में बंधा हुआ है जिसने अलंकार पहने हैं और उस अश्व ने कल्पना कर रखी है कि उसे एक मणि मिलेगी। किससे? एक शारी का पुत्र उसे मणि देगा, जिस मणि को प्राप्त करके वो बुद्धिमान बन जाएगा। तो याद रखिएगा, यदि आ जाए बुद्ध चरित्र तो आपको याद आएगा बुद्ध से बुद्धिमान बन जाएगा, कौन बन जाएगा? अश्व बन जाएगा। अश्व से मतलब अश्व घोष। हम्म, यदि हम बात करें महाकवि कुलगुरु कालिदास की, तो कालिदास की रचनाओं को कभी भी किसी trick से याद करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ती, क्योंकि वो इतने सर्वाधिक प्रसिद्ध हैं कि उनकी रचनाएं हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं और अब तक सभी को कंठस्थ हो चुकी होंगी। फिर भी हम आपको बता देते हैं कि किस तरह याद रखें। आप याद रखिएगा कि सिर्फ उन्होंने दो महाकाव्य लिखे हैं, दो खंड काव्य लिखे हैं और तीन उन्होंने रूपक लिखे हैं। जब आपको महाकाव्य से याद आएगा तो महाकाव्य मतलब महान है। कौन महान है? कुमार, और एक रघुवंश का जो कुमार है वो महान है। तो ये दो महाकाव्य किसने लिखे? कालिदास ने। काली मतलब माँ काली के जो दास हैं उन्होंने इतने महाकाव्य लिख दिए हैं। कौन से? एक जो कुमार है वो, और एक कौन सा जो रघुवंश का कुमार है। ऐसे महान काव्य किसने लिख दिए हैं? कालिदास, मतलब माँ काली के जो दास हैं उन्होंने वो दो महाकाव्य लिखे हैं। खंड काव्य, खंड काव्य को हम गीति काव्य कहते हैं। अब गीत कब गाए जाते हैं? ऋतु जब आती है, ऋतु संहार होता है, जब मेघ बरसते हैं तो हम क्या गाते हैं? गीत गाते हैं। तो यदि पूछा जाए मेघदूत किस प्रकार का काव्य है तो आप क्या कहेंगे? गीति काव्य। गीति काव्य को क्या कहते हैं? खंड काव्य कहते हैं। अब किसने लिखा है? माँ काली के दास ने लिखा। माँ काली के दास ने दो गीत गाए हैं। कब गाए हैं? एक तो जब ऋतु बदल गई तब, और एक जब मेघ बरसे हैं तब उन्होंने क्या गाया? गीत गाया। तो ये महाकवि कालिदास की रचनाएं हैं। कौन सी? मेघदूत और ऋतु संहार। अब बात करते हैं रूपक की। तो रूपक से क्या मतलब है? रूपक मतलब तीन रूपक लिखे उन्होंने, कौन कौन से? मालविकाग्निमित्रम, विक्रम उर्वशीयम और अभिज्ञान शाकुंतलम। इन्हें हम किस तरह याद रखेंगे? वे अभिज्ञान शाकुंतलम को याद रखने की जरूरत नहीं है, वो सभी को याद होगी। रही बात मालविकाग्निमित्र की और विक्रम उर्वशी, तो याद रखिए जो एक भाई एक है जोड़ा कौन है? मालविका और अग्निमित्र है, और एक है विक्रम और उर्वशी। ये दोनों क्या हैं? जो काली माँ है उनके ये दास हैं। हाँ, कवि भारवि ने एक ही महाकाव्य का सर्जन किया है, वो कौन सा है? किरातार्जुनीयम। अब इसे कैसे याद रखेंगे आप? वैसे तो आपने पढ़ा होगा ये अवश्य ही, लेकिन फिर भी हम बता देते हैं। अब देखिए, एक किरात है और एक अर्जुन है, दोनों में बहुत ज्यादा भार है। तो जैसे ही आपको किरात और अर्जुनियम नजर आएगा तो आप कहेंगे किरात अर्जुन, किरात और अर्जुन में भार था, वो बहुत भारी थे। भारी से मतलब भारवी, उनके कवि कौन हैं? भारवी हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं महाकवि माघ की रचना की। तो महाकवि माघ ने शिशुपाल वध महाकाव्य की रचना करी। शिशुपाल वध से अब कैसे याद रखें हम? हम कहेंगे एक शिशु है जिसको पालने में एक माह लग गया है। एक माह होता है लेकिन आप मान लीजिए माघ, ठीक है, तो एक महीना लग गया है एक शिशु को पालन करने में, एक शिशु का पालन करने में एक माह लग गया है, तो माघ। अब हम बात करते हैं महाकवि श्री हर्ष की। तो श्री हर्ष ने कौन सी रचना करी? नैषधीय चरित्र। अब कैसे याद रखें भाई, एक निषद देश है, वहां पे क्या है? हर्ष उल्लास है। तो निषद नैषधीय चरित्र किसकी रचना हुई? श्री हर्ष की। वो रचना जहाँ पे हर्ष ही हर्ष है, तो फिर श्री हर्ष ने कौन सी रचना लिखी? नैषधीय चरित्र लिखी है। अब हम बात करते हैं किन की? बिल्हण की। जहां तक हमें उम्मीद है सभी को ये याद है, विक्रमांक देव चरित्र किसने लिखी है? बिल्हण ने लिखी। इसे हमें याद कराने की कोई आवश्यकता नहीं है। अब हम बात करते हैं महाकवि भास की। अब भास की रचनाएं आप देख ही सकते हैं कितनी सारी है, हम इन्हें कैसे याद रखें। अब भास से क्या मतलब है? भास मतलब मुझे कुछ भास हो रहा है। क्या भास हो रहा है? उरु भंग, मतलब मेरी उरु में दर्द है, ऐसा मुझे क्या हो रहा है? भास हो रहा है। क्यों? क्योंकि भार बढ़ गया है बहुत ज्यादा। कैसा? मेरे कर्ण का भार बढ़ गया है, ये भी मुझे भास हो रहा है। तो क्या है, आप याद रखिए जब कर्ण भार आ जाए तो आप कहेंगे कर्ण भार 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 हो गया है, भारी हो गया है कर्ण मेरा, तो मुझे क्या है इसका भास है कि मेरा कान क्या हो गया है, भारी हो गया है, मेरी उरु में दर्द है, ऐसा मुझे भास है। दूत वाक्यम। अब पंचरात्र मतलब क्या है कि पांच रात्रि, पांच रात्रि हो चुकी है एक दूत को वाक्य बताए हुए, ऐसा मुझे भास हो रहा है। मतलब मैंने ना एक दूत को एक वाक्य बताया था और मुझे भास हो रहा है कि पांच रात्रि हो चुकी है मुझे बताए हुए उसको। तो क्या है, यदि पांच रात्र में आ जाए, पंच रात्र में आ जाए, तो आप कहेंगे पांच रात्रि हो चुकी है, ऐसा मुझे भास हो रहा है। भास मतलब महाकवि भास की है, ठीक है। और आ जाए दूत वाक्य, दूत को एक वाक्य बताया था, पांच रात्रि हो चुकी है, ऐसा मुझे भास हो रहा है, तो किसकी हुई ये? महाकवि भास की हुई। अब आया दूत घटोत्कच। अब हम कह रहे हैं एक दूत को पांच रात्रि पहले एक वाक्य बताया था, वो दूत बिल्कुल घटोत्कच है, कुछ नहीं याद हुआ है उसके अब तक, वो वाक्य तक नहीं याद कर पाया। तो दूत घटोत्कच किसने लिखी? भास, क्योंकि हमें भास हो गया है अब कि वो दूत क्या है, घटोत्कच है, बिल्कुल ठीक है।
बात करते हैं मध्यम व्यायोग बाल चरित्र की। तो क्या है भाई, क्या है, आज मैं अपनी आयु के क्या हूँ, मध्यम में हूँ, और मुझे ऐसा भास हो रहा है कि जब मैं बाल चरित्र में था। अब हम बात करते हैं यहाँ पे अभिषेक नाटकम और प्रतिमा नाटकम की। अभिषेक नाटक मतलब हमने अभिषेक बच्चन की क्या देखी है, प्रतिमा देखी है। ऐसा मुझे क्या हो रहा है, भास हो रहा है कि मैंने कहीं पे क्या देखी है, अभिषेक बच्चन की प्रतिमा देखी है। ठीक है, कहाँ देखी है, कहाँ देखी है, अब मुझे आता है अरे हाँ मैंने स्वप्न में देखी है। तो यदि आ जाए स्वप्न वासवदत्ता तो आप कहेंगे स्वप्न में मैंने देखा था, क्या देखा था, हाँ हाँ मैंने अभिषेक बच्चन की प्रतिमा देखी थी। क्या देखी थी मैंने, अभिषेक बच्चन की प्रतिमा देखी थी। और वो किस, कहाँ, ऐसा क्या हुआ था, कहाँ देखी थी मैंने, स्वप्न में देखी थी। और क्या है, ऐसा मुझे भास है। तो याद रखिएगा महाकवि भास का क्या है, यदि आ जाए महाकवि भास ने कौन सी लिखी है, और आपके सामने आ जाए, एक आ जाए आपके सामने नैषधीय चरित्र, एक आ जाए विक्रमांक देव चरित्र, एक आ जाए आपके सामने शारिपुत्र, और एक आ जाए आपके सामने अभिषेक नाटकम, तो आप कहेंगे मुझे भास था। क्या भास था, नैषधीय चरित्र का नहीं तो विक्रमांक देव का नहीं, ऐसा भी मुझे कोई, शारिपुत्र का भास था मुझे नहीं, मुझे ऐसा कुछ भी भास था। मुझे क्या भास था, मुझे भास था मैंने अभिषेक बच्चन की प्रतिमा देखी है। कहाँ देखी है, स्वप्न में देखी है। तो ये क्या हुई, ये महाकवि भास की रचना हुई है। इस तरह आपको याद हो जाएगा। भले ही अभी आप बैठ करके कहें मुझे याद नहीं हुआ है, परंतु जब एग्ज़ाम आएगा तो जब आप एग्ज़ाम में बैठे हो तो आपको डेफिनेटली ये trick याद आ ही जाएगी कि हाँ अभिषेक, अभिषेक से अभिषेक बच्चन था, अभिषेक बच्चन की मैंने प्रतिमा देखी थी, स्वप्न में देखी थी, ऐसा मुझे भास था। तो वो महाकवि भास की रचना हुई। फिर हमारे पास जो बचा है वो है प्रतिज्ञा योगंधरायण। अरे रे रे, ये तो बहुत बड़ा है प्रतिज्ञा योगंधरायण। अब इसे कैसे याद करें, क्या है कि हमें भास है, यहाँ पर क्या है, गंध है, गंध हो रही है, ऐसा मुझे भास है। क्या है, बहुत ज़्यादा गंध है यहाँ पे, ऐसा मुझे भास है। चलिए देखते हैं आपके कितने प्रश्न याद रहे हैं। यहाँ पर तीन प्रश्न हैं, आपको इनके जवाब कहाँ देने हैं, कमेंट बॉक्स में देने हैं। क्या क्या रचनाएं दी गई हैं, मालविका अग्निमित्र किसकी रचना है, बुद्ध चरित्र किसकी रचना है एवं स्वप्न वासवदत्ता किसकी रचना है।